हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आज की वीडियो में आपका स्वागत है। आज का जो टॉपिक है हमारे पास वो है ब्लाउज़ की स्टिचिंग कैसे करनी है, ब्लाउज़ का प्रॉपर फिटिंग लगाने का तरीका कैसा है और कहाँ क्या हमें डबल कपड़े पे जैसे अस्तर वाले ब्लाउज़ बनाते हैं तो हमें क्या चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, ये चीज़ हमें इसमें सीखनी है। ठीक है, तो अब क्या होता है जब हम ब्लाउज़ बना तो लेते हैं पर उसमें क्या कभी आर्म होल के पास से फूलता है, कभी बैक पार्ट में ब्लाउज़ फूलता है और जो चिकना वाला कपड़ा होता है तो आपको बराबर सेट करना नहीं आता कि किस तरीके से इसको सेट करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में हम सीखेंगे। और मेन जो चीज़ है इसमें मैंने बताया है कि ब्लाउज़ में फिटिंग कैसे लगानी। आपने इस वीडियो पर क्लिक किया है मतलब एकदम आप हंड्रेड परसेंट सही जगह आए हैं। आपको यहाँ पे एकदम डीपली बताएंगे कि कहाँ कौन सी चीज़ आपको आ, करनी चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। और फिटिंग जो रहता है, देखो ब्लाउज़ सब बना लेते, कटिंग करना आप आ, कर लेते होंगे, कई प्रॉब्लम आती होगी कि फिटिंग ठीक से नहीं आती, फिटिंग लगाना नहीं आता। तो मैं किस तरीके से फिटिंग लगाती हूँ अपने जो ब्लाउज़ है कस्टमर के या फिर अपने जिसके जो ब्लाउज़ बनाती हूँ उसमें फिटिंग लगाने का जो तरीका है वो मैंने एकदम डीपली बताया है। ठीक है, और देखो इसकी आपको स्टिचिंग की वीडियो भी हमारे चैनल पे अपलोडेड है, आप जाके वहाँ से देख सकते हो। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी। और कटिंग जो स्टिचिंग की वीडियो है तो वो तो आप आप अभी देख ही रहे हैं। इसमें अगर एक बार आप स्किप बिल्कुल भी मत करना, आपको पूरे डाउट क्लियर हो जाएंगे कि किस तरीके से हमें ब्लाउज़ को सिलना चाहिए, तरीका क्या है, सही तरीका क्या है, क्योंकि सही तरीके बहुत कम लोग बताते हैं। तो आप पूरा वीडियो देखिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं है नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ठीक है, कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, तो मैं वहाँ से भी आपके डाउट क्लियर कर दूंगी। ठीक है,
तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्लीव कंप्लीट करेंगे। स्लीव को कंप्लीट करने का सबसे बेस्ट तरीका है दो, आप देखिए इसमें अस्तर वाला कपड़ा अलग है, मेन फैब्रिक अलग है। इनको हमें पहले सिंगल करना होगा तभी हम इसका यूज़ करेंगे। ऐसे ही हमें सारे पार्ट को पहले सिंगल करना पड़ता है। तो सबसे पहले स्लीव कैसे सिंगल करेंगे, तो यहाँ पे हमने दोनों को बराबर सेट कर लिया है। इसके बाद पिन लगा ली है। अगर आपके पास पिन नहीं हो तो जो भी आपके पास नॉर्मल पिन हो वो यूज़ कर सकते हो। ठीक है, आल पिन हो वो यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे ऐसे पिन लगानी है, नहीं तो आप कच्चे टाके भी लगा सकते हो, मतलब हाथ वाली सिलाई। इसके बाद हम यहाँ पे जो स्ट्रेट जो सिलाई लगती है वो सिलाई लगाएंगे। ठीक है, और इस वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि लास्ट में मैंने फिटिंग एकदम कैसे लगानी चाहिए, गड़बड़ पता है कहाँ होती है, जब हम फिटिंग लगाते हैं तब हमारा ब्लाउज़ गड़बड़ हो जाता है, क्योंकि हमें फिटिंग लगाने का एक्स्ट्रा जो मेथड जो रहता है, जो प्रोसेस रहता है वो नहीं पता होता, तो हमारी जो है फिटिंग बहुत बिल्कुल एकदम ब्लाउज़ कितना भी फिनिशिंग से बना लो फिटिंग आपकी गड़बड़ हो जाती है। तो ये वीडियो लास्ट तक देखना, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। आपकी ना ही स्लीव के यहाँ से फूलेगा कोई भी एक्स्ट्रा कपड़ा।
तो ये देखिए हमने किनारे वाली सिलाई लगा ली है। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम इस तरफ अस्तर की तरफ करके भी एक सिलाई लगाएंगे, ठीक है। मैं इस तरफ से इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको समझ में आए कि जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हमें अस्तर की तरफ करके ये सिलाई लगानी। ये सिलाई लगानी बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर आप सिलाई लगाओगे ना तो ऑटोमेटिक आपकी जो कपड़ा है, जो ब्लाउज़ है, उसमें फिनिशिंग आने स्टार्ट हो जाएगी। दूसरी चीज़, अस्तर वाला कपड़ा आपका दिखेगा नहीं। कभी-कभी क्या होता है कि जब हम ब्लाउज़ वगैरह कुछ भी बनाते हैं तो अस्तर हमारा दिखता है। ये सिलाई लगाने से आपका अस्तर का कपड़ा बिल्कुल भी बाहर शो नहीं होगा। ये सिलाई लगाई, अब देखिए कितना अच्छे से एकदम स्ट्रेट हो गया। अब यहाँ पे हमें या तो हम पक्की सिलाई लगाएंगे या फिर कच्ची सिलाई लगाएंगे। अगर आपको यहाँ पे सिलाई जैसे नहीं लगानी तो आप कच्ची सिलाई लगा दीजिए, बाद में खोल दीजिए, पर लगाना ज़रूरी है क्योंकि ये जो कपड़ा है बहुत सिल्की है और ऐसे कपड़े में काम करना है तो आपको सिलाइयाँ लगानी पड़ेगी, थोड़ा सा टाइम भी ज़्यादा लगेगा, पर इसका फाइनल लुक आप भी देखना बहुत अच्छा आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमने ये नीचे से कंप्लीट कर लिया है। अब फटाफट मैं ऊपर की ओर भी पिन लगा लूँगी। पिन लगाना बहुत आसान है, ठीक है। ऐसे ही हम सेट करते जाएंगे, एक भी क्रीज नहीं होना चाहिए, बराबर सेट करते हुए पिन लगा ली। अब पिन निकालते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे इससे, और जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसको हम कट कर देंगे, ठीक है। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। और दूसरी चीज़, अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। ये देखिए, अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर देंगे क्योंकि हमने एक्स्ट्रा कट किया था। कभी भी क्या हो जाता है, ये ऐसे सिल्की कपड़े में छोटा बड़ा हो जाता है तो थोड़ा ज़्यादा ही आपको कट करना है। दोनों स्लीव मैंने कंप्लीट कर ली है, इस तरीके से आप भी कंप्लीट कर लीजिएगा। अब हम बैक पार्ट बनाएंगे। अब देखिए ब्लाउज़ दो तीन बहुत सबके अलग-अलग तरीके होते हैं, तो मैं जो आपको सबसे इजी तरीका है वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसमें आपको कोई भी एक्स्ट्रा पट्टी नहीं लेना, कोई भी एक्स्ट्रा जॉइंट नहीं लेना, कोई भी कपड़ा एक्स्ट्रा लेना ही नहीं है। जो आपके पास है वही कपड़े में आपको काम करना है, ठीक है। तो इसमें हम अब हम बैक पार्ट कंप्लीट करना है तो पहले हम कमर पे जॉइंट करेंगे, ठीक है। कमर पे जॉइंट करेंगे। अगर आपको इसमें पाइपिंग लगाना है तो आप बस कमर पे जॉइंट कीजिए, और अगर आपको गले पे भी मतलब सिलाई मतलब पलटना है तो इसके साथ आप गले पे भी पिन लगा लीजिए और गले पे भी सिलाई लगा लीजिए। तो मुझे केवल कमर पे लगानी है क्योंकि मैं गले पे पाइपिंग लगाऊंगी, ठीक है। और पाइपिंग का जो वीडियो है वो ऑलरेडी हमारे चैनल पे अपलोड है कि पाइपिंग लगाने का सबसे बेस्ट तरीका क्या होता है अगर आप नए हो तो, ठीक है। और इस तरीके से अगर आप पाइपिंग लगाओगे तो बहुत अच्छी बन के आएगी, वो भी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। इसके बाद देखिए यहाँ पे हम कमर पे सिलाई लगा रहे हैं। आपको देखिए मैंने पिन लगाई है, इसके बावजूद हम इसको बराबर से थोड़ा-थोड़ा करके सिलाई लगा रहे हैं क्योंकि बहुत सिल्की कपड़ा है। आप एकदम लंबी सिलाई लगाओगे तो ये आपका फिनिशिंग से नहीं बन के आ जाएगा, कहीं ना कहीं आपकी जो क्रीज आ जाएँगी, मतलब जगह-जगह चुन्नटें या सलवटें आ सकती हैं। आप ये देखिए यहाँ पे भी अस्तर की तरफ जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट करके हमें ऐसे सिलाई लगानी, ठीक है। मैंने पहले आपको स्लिप पे बता दिया कि कैसे मैंने कपड़े को अंदर की तरफ करा, अब ये इस तरफ से ऐसे लगानी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ हम इसे कंप्लीट कर लेंगे पूरा कमर को, फिर मैं आपको दिखाती हूँ कमर पे कंप्लीट करने के बाद। मेन चीज़ ब्लाउज़ में क्या होता है कि हमें फिटिंग का नॉलेज नहीं होता कि फिटिंग कैसे लगानी चाहिए। इसमें आपको पूरा लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखना, आपको फिटिंग के बारे में नॉलेज हो जाएगा। अब हम कमर पे एक बूट की सिलाई भी लगा सकते हैं, किनारे वाली सिलाई भी लगा सकते हैं। अगर आप यहाँ पे सिलाई लगाना अगर आपको पसंद नहीं है तो आप कच्ची सिलाई लगा दीजिए, बाद में निकाल दीजिए। इसके बाद आप देखिए साइड में गले पे, आर्म होल पे, शोल्डर पे सभी जगह हम पिन लगा लेंगे। पिन लगाना बहुत आसान है, इजी है, बराबर से आप जमाते जाएं मशीन के ऊपर जो पटला है उस पर ही, और इस तरीके से हम पिन लगाते जाएंगे, बराबर सेट करते जाना। अगर आपने एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है तो उसको बाहर की तरफ करते जाएंगे। इसमें कोई मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं लिया है तो जो बिल्कुल एकदम बराबर से हम सेट करते हुए पिन लगाएंगे, ठीक है। ये देखिए पिन लगाना बहुत आसान है, आराम से हमने सभी जगह पिन लगा ली है। इसके बाद अब हम यहाँ पे कच्ची सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई लगाने का मतलब मक-, मतलब ये है कि आप जो डबल कपड़ा है, डबल कपड़े को आप नहीं संभाल सकते, क्योंकि जब इसमें हम आप फ्रंट पार्ट जोड़ेंगे तो, तो इसीलिए हम पहले इसको सिंगल करना पड़ता है। सिंगल करना है तो आपको कच्ची सिलाई लगानी बहुत ज़रूरी है, इससे आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी और ब्लाउज़ बहुत अच्छे से बन के आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अगर ये वाली ना सिलाई ला नहीं लगानी है आपको तो आप कच्ची हाथ की सिलाई अगर ऐसी भी नहीं लगा पा रहे हैं आप तो हाथ की एकदम बराबर से फर्श पे बिछा लीजिए कपड़े को और कच्ची सिलाई लगा लीजिए सभी जगह। अब इसके बाद जो गले वाला हिस्सा है उसको मैं कट कर दूंगी, क्योंकि यहाँ पे हम पाइपिंग लगाते हैं।
अब शोल्डर के बीचों बीच हमने शोल्डर को हाफ़ करा, हाफ में शोल्डर के बीचों बीच ही टक्स डलते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना है आपको। और ये यहाँ पे हमने दोनों तरफ मार्क लगा लिए हैं। जो टक्स है वो एक इंच की चौड़ाई के लिए है। मैंने कटिंग का जब वीडियो है उसमें आपको पूरा पता चल जाएगा कि कितना इंच आपको लेना चाहिए। तो एक इंच लिया है और ऐसे में लंबाई जो है वो पौने चार इंच की मैं ले रही हूँ, जो हमें पीछे के जो टक्स है वो भरने हैं उसके लिए। तो यहाँ से हम ये तिरछी लगाते हुए जाएंगे सिलाई। इसको आपको डबल भी करना है, पहले कंफर्म कर ले कि सही लगी है, इसके बाद आपको डबल करना है। ऐसे ही हम डाट यहाँ पे भी लगा लेंगे। ये दोनों डाट मैंने कंप्लीट कर लिए हैं। अब ये जो देखिए हमारा अस्तर और मेन फैब्रिक एक हो गया है, मतलब बैक पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है। उसको साइड में रख के अब हमने चोली पे चारों तरफ चोली को दोनों को सेट कर लिया है। इसके बाद चारों तरफ इस पे भी हम सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाना वही कच्ची वाली सिलाई लगाना है। इसी तरीके से हम इसको सिलाई लगा लेंगे आसानी से। ये देखिए। और अगर आप हमारी वीडियो देख रहे हैं तो कहाँ से हैं प्लीज़ मुझे कमेंट भी करें, अपना नाम कमेंट करें कि कहाँ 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 से लोग देख रहे हैं। तो ये देखिए मैंने दोनों को कंप्लीट कर लिया है। अब इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा, जहाँ ये देखिए एक्स्ट्रा कपड़ा जितना भी है उसको हम फटाफट कट कर लेंगे, ठीक है। सिल्की कपड़ा है जो एक्स्ट्रा है अब उसकी हमें ज़रूरत नहीं है, तो जो एक्स्ट्रा कपड़े को हम फटाफट कट कर लेंगे। फिर इसके बाद इनके जो मेन टक्स हैं वो हमें लगाने हैं, ठीक है। तो उससे आपको समझ में आ जाएगा। अब ये देखिए यहाँ पे आपको कोने दिख रहे हैं, ये कोनों पे मैंने निशान लगा दिया है। यहाँ पे हमारे टक्स डलेंगे। अब टक्स कितने इंच के डलते हैं ये अलग-अलग ब्लाउज़ के हिसाब से होता है, साइज के हिसाब से होता है। तो इसमें जो टक्स डाल रहे हैं हम डाल रहे हैं ढाई इंच का, ठीक है। तो मैंने जो ढाई इंच की चौड़ाई है, ठीक है, और ये मैंने टक्स भर लिया। ये देखिए परफेक्ट उठाव है। ऐसा ही मैं इसको भी कंप्लीट कर ली हूँ, ठीक है। ये कंप्लीट कर लिया हमने दोनों को। अब हमें इस तीरा, जो तीरा होते हैं उनको कंप्लीट करना है। जैसे हमने चोली वाले भाग पे सिलाई लगाई है, ऐसे इनके भी चारों तरफ हमने सभी जगह सिलाई लगा के सिंगल कर लिया। अब इसमें चोली ज्वाइंट करनी है, तो दो भाग ले लिए। गले की तरफ से यहाँ से मैं लगाना स्टार्ट करूँगी। एक चीज़ ध्यान रखना है, कभी भी हमें यहाँ से तीरे पट्टी को नहीं खींच, तीरे को नहीं खींचना है, चोली में खिंचाव आएगा हल्का सा, ज़्यादा नहीं। तो चोली वाला भाग है उसको हल्का सा खींच के रखते हुए यहाँ पे हम सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाना एकदम आसान है, आसानी से आप सिलाई लगा सकते हो जैसे मैं लगा रही हूँ। वीडियो थोड़ा लंबा ज़रूर है पर डीपली मैं समझाने की कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि देखिए अगर आप बार-बार चार वीडियो देखेंगे और समझ में नहीं आएगा तो कोई बात, कोई मतलब नहीं वीडियो देख के, इसलिए एक लंबा आपका वीडियो ज़रूर रहेगा पर पूरे डाउट क्लियर हो जाएंगे। डबल सिलाई लगाते जाना है, ये चीज़ ध्यान रखना है। ये देखिए ये दोनों हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम इसमें तीरा पट्टी जोड़ेंगे, ठीक है। अब तीरा पट्टी जोड़ने के लिए पहले तीरा पट्टी को नीचे से हम कंप्लीट कर लेंगे। कंप्लीट करना एकदम स्ट्रेट सिलाई लगानी, जैसे कि हमने आस्तीन पे लगाई है, बैक पार्ट वाले पार्ट में, बैक पार्ट में लगाई है, ठीक है, कमर पे लगाई है मतलब। अब इसको भी हमें वैसा ही सेम प्रोसेस रखना है। अब इसको देखिए हमने ऐसा कर लिया है। अब यहाँ पे भी हम सिलाई लगाएंगे। अब जो सिलाई लगाएंगे वो भी हमें एक बूट की लगा सकते हो या फिर किनारे वाली लगा सकते हो, जो आपको पसंद हो वो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे भी अब हम सिलाई लगा लेंगे। एकदम आसानी से हम ये सिलाई लगा सकते हैं। ये देखिए लगा ली है, दोनों कंप्लीट कर ली है मैंने। अब हम जो, जो इसको अटैच करेंगे चोली और जो तीरा हमने कंप्लीट किया है उसमें तिरछे भाग की ओर से, तो यहाँ पे हम जो टक्स है उसको ऊपर की तरफ फोल्ड करके उसको नहीं दबाना है और चोली वाला जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको चोली की तरफ ही रहने देना, बाहर तरफ नहीं निकालना है, ठीक है। ये देखिए सिलाई लगा ली है। अगर आपको कहीं धागे वागे दिखे तो कट कर दीजिए। ये दोनों पार्ट मैंने कंप्लीट कर लिए। देखिए कितना फिनिशिंग उठाव देखिए आप, मैं आपको पैडेड लगा के दिखा रही हूँ कि कितना परफेक्ट उठाव इसमें आया है। अब इसके बाद यहाँ पे हमें बैक पार्ट को लेके दोनों के शोल्डर जॉइंट करने हैं, ठीक है। शोल्डर जॉइंट करने का सबसे आसान तरीका है, सीधे सीधे भाग को अपने तरफ कर लो, अंदर की तरफ, ठीक है, फिर जॉइंट करो। इसकी एक, अब इसके बाद जो मैं वीडियो डालूँगी ना उसमें हम पूरा ब्लाउज़ पूरा अंदर पैक वाला सिलेंगे, मतलब अंदर से भी फिनिशिंग होगी, जितनी बाहर से आती है उतनी ही।
तो अब हम इसमें लगाएंगे स्लीव। तो स्लीव लगाने के लिए सबसे पहले आर्म होल हमारे बराबर है कि नहीं, आगे पीछे का भाग बराबर है कि नहीं, ये चेक करना बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोग चेक नहीं करते हैं, फिर क्या होता है उनका ब्लाउज़ आगे से फूलता है, ठीक है, पीछे बैक से फूलता है, फिर बोलते हैं हमने पूरा कंप्लीट किया फिर भी क्यों फूल रहा है। फूलने की वजह ये है कि आप उसको चेक नहीं करते हो। कभी क्या होता है कि जहाँ हमें आधा इंच दबाना है, गलती से हमने आधा इंच से कम दबा दिया, बैक साइड ऊपर भी कम दबा दिया, तो वो ज़्यादा एक्स्ट्रा कपड़ा हो जाता है। तो अब ये देखिए थोड़ा सा ज़्यादा था तो मैंने उसको छटिंग कर ली है और अब देखिए कितना परफेक्ट दिख रहा है। अब एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा मैंने पूरा कट कर दिया है। यहाँ से भी जो एक्स्ट्रा दिख रहा है थोड़ा बहुत उसको भी हमें कट कर देना है। ये देखिए कट कर दिया। अब क्या करना है हमें, ये देखिए कितना परफेक्ट दिख रहा है। अब इसके बाद हमने वो पिन निकाल ली है और स्लीव लगाएंगे। स्लीव लगाने का तरीका, सेंटर से आपको स्लीव लगानी है। इससे क्या होगा, आपका जो स्लीव है छोटा नहीं पड़ेगा, बराबर बैठेगा, ठीक है। तो स्लीव लगा के मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। वीडियो ज़्यादा भी लंबा नहीं करना है हमें, तो मैं आपको दिखाती हूँ। ये स्लीव लगा ली है। अब यहाँ पे हमें हुक वाली पट्टी और आई वाली पट्टी लगानी है। तो जो हुक वाली पट्टी है वो सीधे भाग की तरफ लगती है, ठीक है, और सीधे हाथ पे लगती है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लगाएंगे। अब इसको हमने जो पट्टी कट की है उसको डबल रखा है मैंने, आधा इंच इधर एक्स्ट्रा लिया है, ऊपर एक्स्ट्रा नहीं लिया। अब इसको हम यहाँ पे ऐसे सिलाई, आधा इंच एक्स्ट्रा हमने कपड़ा लिया है, दिख रहा होगा आपको। अब इसके बाद यहाँ पे भी एक सिलाई लगा देंगे। ये सिलाई लगाने से ये होगा कि आप जब हुक कंप्लीट, जब ब्लाउज़ जो पहनेगा तो वो हुक उठेंगे नहीं। तो ये अंदर की तरफ हमने आधा इंच जो कपड़ा लिया था वो दबाते हुए इस पर सिलाई लगा दी है। अब इसको हम ऐसे यहाँ से मोड़ के भी सिलाई लगा देंगे, ठीक है। मोड़ के सिलाई कैसे लगानी है ये देखिए, यहाँ से इस तरीके से हम सिलाई लगा देंगे। यहाँ पे फिर अगर आपको चाहिए तो आप जो पिन आती है ना, नॉर्मली पिन लगा दीजिए और तुरंत चाहो तो तुरपाई भी कर सकते हो आप, या फिर बाद में भी कर सकते हो। तो मैंने कच्ची सिलाई लगा दी, जब हम इसमें हुक लगाएंगे तब इसमें सिलाई लगा लेंगे। अब जो एक और पट्टी है उसके लिए मैंने फैब्रिक कट किया है, तो तीन से चार इंच मैंने चौड़ाई ली है और लंबाई जितनी भी हमें मतलब आठ के समथिंग मैंने ली है, ठीक है। बाकी एक्स्ट्रा को हम कट कर देंगे। अब ये पट्टी जो है हम उल्टे साइड से सीधे साइड की तरफ लाएंगे, ठीक है।
और इसमें जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो कट कर दे रहे हैं पहले तो। अब इसको हमें मोड़ना कैसे है, यहाँ से हमें पूरा मोड़ना है, फिर एक बार और मोड़ना है। इस ये पट्टी लगभग आप एक से डेढ़ इंच की बनाएं। अगर ये पट्टी आप छोटी बनाएंगे ना तो ब्लाउज़ के बीच में जब आप हुक लगाते हो ना गेप दिखता है, तो वो गेप बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। इसलिए आप इसको थोड़ी सी चौड़ी बनाएं, एक, एक इंच से ऊपर की ही बनाएं, एक इंच से छोटी नहीं बनाना। मैंने कई ब्लाउज़ देखा है एक इंच से छोटी होती है, फिर बीच में स्किन दिखती है, गेप दिखता है, वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। अब यहाँ से भी हम किनारे वाली भी सिलाई लगा सकते हैं, ऑप्शनल है अगर आपको लगानी है। कपड़ा थोड़ा ऐसा है सिल्की वाला तो मैं यहाँ पे लगा देती हूँ, ठीक है। एक्स्ट्रा जो है उसको कट कर दिया है। दोनों पट्टी हमारी आई वाली और हुक वाली कंप्लीट हो गई। इसके बाद मैंने पाइपिंग लगा दी है। पाइपिंग की वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, आप जाके देख सकते हो। कटिंग की वीडियो अपलोड है, वो भी देख सकते हो आप जाके। अब हम लगाएंगे मेन चीज़ जो है फिटिंग। फिटिंग हमारी कमर है थर्टी वन, इकतीस इंच, उसका आधा होता है साढ़े पंद्रह और साढ़े पंद्रह का आधा होता है हमारा पौने आठ। तो पौने आठ के जो कमर है हमारी आगे वाली, पीछे तो साढ़े पंद्रह लगेगा और आगे दो पार्ट हैं तो साढ़े पंद्रह का भी आधा किया तो पौने आठ, पौने आठ पे हम निशान लगाएंगे। आर्म होल हमारा सत्रह इंच का है, सत्रह का आधा होता है साढ़े आठ, ठीक है। साढ़े आठ पे निशान लगाएंगे, साढ़े आठ जहाँ पे भी हमारा आ रहा वहाँ हमने निशान लगाया, साढ़े आठ पे निशान लगा दिया। इसको हम मिलाने से पहले देखेंगे हमारा चेस्ट बराबर आ रहा है कि नहीं। तो चेस्ट जो है हमारा थर्टी सेवन, सैंतीस इंच है। सैंतीस का जब हम चौथाई भाग निकालेंगे तो सवा नौ आता है, जैसे मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ। ये सवा नौ, नौ पच्चीस, तो यहाँ से यहाँ तक देखेंगे, देखिए जहाँ हमारा आर्म होल है वहीं पे हमारा सवा नौ आ रहा है, तो मतलब हमारी जो फिटिंग है एकदम परफेक्ट आने वाली है। अगले पार्ट में भी पौने आठ पे निशान लगाएंगे कमर, और इसके बाद
जैसा हमने उस तरफ आर्म होल पे निशान लगाया था साढ़े आठ, वैसे सेम यहाँ लगाएंगे और लगा देंगे। यहाँ पे भी मैं आपको चेक करवा देती हूँ। देखिए सवा नौ आ रहा है हमारा चेस्ट। अब हमारी कमर पीछे साढ़े पंद्रह रखनी है, टोटल हमारे पास साढ़े उन्नीस आ रही है, तो कम किया तो मतलब चार इंच बचा, तो हमने एक्स्ट्रा चार इंच ही लूजिंग के ले लिया था, तो वो यहाँ पे हमने दोनों तरफ चार चार दो दो इंच का निशान लगा दिया, तो साढ़े पंद्रह बचा। आर्म होल सेम है साढ़े आठ, वही साढ़े आठ पे निशान लगाना। नाप आपको इंची टेप से नापते हुए ही लगाना है, ऐसे अपने मन से कुछ भी नहीं लगाना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे भी साढ़े आठ पे मार्क करना है।
मार्क करना है एकदम सीधी स्ट्रेट एकदम बिल्कुल प्रॉपर करना है जैसा सभी जगह किया है। यहाँ पे भी लाइन ड्रॉ कर देंगे। ये हमारा नाप जो हमने लगा लिया है। अब यहाँ पे हम सिलाई लगाएँगे दोनों जो सिलाई जो हमने चौक से निशान लगाया उनको मिलाते हुए। अब इसमें देखिए ये वाली जो तीरा पट्टी है उसको आपको ऊपर की तरफ करना है, ठीक है। इसको ऊपर की तरफ यहाँ तक आए। अब ये देखिए दोनों हमारे आर्म होल जो है स्लीव बराबर बीच साइड से एकदम सेम आई है। इसके बाद अब हम यहाँ देखना है कि हमारी स्लीव की गोलाई कितनी है। तो तेरह तेरह का आधा होता है साढ़े छः, साढ़े छः पे मैंने मार्क लगाया और वहाँ तक सिलाई लगा दी। अब एक्स्ट्रा हमने इसमें कपड़ा ज़्यादा लिया है क्योंकि कस्टमर की डिमांड है कि उनको एक्स्ट्रा फैब्रिक अंदर चाहिए, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे भी सिलाई लगा ली है। अभी एक्स्ट्रा सिलाई हम बहुत सारी लगाने वाले हैं। इससे पहले हम इस वाले भाग को भी फटाफट कंप्लीट कर ले रहे हैं। देखिए दोनों को बराबर जो चौक से निशान लगाए हैं, निशान के ऊपर ही हमें सिलाई लगानी है, तो ऐसे करते जाएंगे। अब दूसरी स्लीव का भी हम स्लीव से स्लीव नाप लेंगे, ऐसा भी लगा सकते हैं या इंची टेप से नाप लीजिए, ठीक है। और ये हमने बैक सिलाई ज़रूर लगाना है, मतलब पक्की सिलाई किनारों पे, ठीक है। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है और जो धागे हैं उसको कट करते जाएंगे और दूसरी सिलाइयाँ भी इसमें लगा देंगे। अब सिलाइयाँ आप दो से तीन लगा दीजिए, तीन से तीन सिलाई तो आपको लगानी लगानी है। मैं इसमें ज़्यादा सिलाइयाँ लगा रही हूँ। ये देखिए मैंने पाँच छः सात सिलाई लगाई है बहुत सारी। तो इस तरीके से ये देखिए एकदम स्ट्रेट हमारा ब्लाउज़ कंप्लीट हुआ है।
तो देखिए इसमें मैंने पूरा आपको फिटिंग का कैसे कैसे प्रोसेस है पूरा बताया है। फिटिंग जो मेन होती है वो मैंने प्रॉपर बताई है और पाइपिंग का इसका वीडियो अलग से डला है, वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हो। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको ऐसी और भी वीडियो की नोटिफिकेशन हमारे चैनल पे मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।